Hey guys welcome back which is best case नए एपिसोड में आपका स्वागत है, जहां हम एक से ज़्यादा डिवाइस को कंपेयर करते हैं। तो आज की डिवाइस जो है Redmi Note 7 Pro, इसको हम कंपेयर करेंगे सैमसंग के कुछ बेस्ट ऑफरिंग से। तो वैसे तो सैमसंग की तरफ से काफ़ी ज़्यादा ऑफरिंग्स आ चुकी हैं, जैसे कि Galaxy A30, M30, M20 और एक हाई एंड डिवाइस भी है बजट साइड में वीजर के अंदर में गैलेक्सी A50। तो वैसे देखा जाए प्राइस वाइज तो गैलेक्सी एफ ए फिफ्टी का true computer Poco phone F one है, जो बीस हज़ार रेंज में सिक्स जी बी रैम से मिलती है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं ए फिफ्टी को पोको फ़ोन एफ वन के अगेंस्ट में, तो प्लीज़ कमेंट्स में बताइएगा, डेफिनेटली हम उसको भी कंपेयर करने की कोशिश करते हैं। Note seven Pro four G B आपको चौदह हज़ार में मिलती है, ये फोर जी बी आपको बीस हज़ार में मिलती है, तो छः हज़ार रुपये का डिफरेंस है। तो आज हम ये फाइंड करते हैं कि अगर आप Note 7 Pro नहीं लेना चाहते हैं, आप थोड़ा सा बजट बढ़ा सकते हैं, तो क्या ए फिफ्टी एक ट्रू रिप्लेसमेंट है आपका Note 7 Pro का? तो हम सभी इंपॉर्टेंट फैक्टर्स पे बात करेंगे, जैसे कि डिज़ाइन, ड्यूरेबिलिटी भी, दोनों फ़ोन की ड्यूरेबिलिटी हमने चेक की है, वो भी हम चेक करते हैं कौन सा फ़ोन ज़्यादा ड्यूरेबल है। उसके अलावा performance, camera, display, audio, battery, जितनी भी मिक्स चीज़ें हो सकती हैं जो इंपॉर्टेंट होती हैं स्मार्टफोन के कंपैरिजन में, वो सभी हम देखते हैं। तो एनीवे गाइस, चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं Galaxy A fifty versus Redmi Note seven Pro कौन सी डिवाइस बेस्ट है बीस हज़ार रुपये के प्राइस के अंदर में। सबसे पहले दोनों फ़ोन की डिज़ाइन और ड्यूरेबिलिटी की बात करते हैं। तो ये रहे आपके phone side by side. Galaxy A fifty इस तरफ है, काफ़ी डिफरेंट दिख रहा है आपको, रेनबो कलर का एक्सपीरियंस हो रहा होगा। इधर आपके कुछ Note seven, Note seven Pro के वेरिएंट है, सभी ऑलमोस्ट सिमिलर ही दिखते हैं। बैक में सबसे पहले कंपैरिजन कीजिए कि ये आपका ईजिली स्क्रैच हो जाएगा, जैसे आपने देखा हम काफ़ी ईजिली इस फ़ोन में स्क्रैचेस लगा सकते हैं, तो कोई आपको इस फ़ोन में केस ज़रूर यूज़ करना पड़ेगा। ये फ़ोन आपका ग्लास बैक है, गोरिल्ला ग्लास फाइव है, डेफिनेटली दिखने में प्रीमियम, लेकिन ये पूरा शैटर हो सकता है, ये शैटर नहीं होगा, बैक से गिरेगा, लेकिन ये आपका क्रैक हो सकता है। दोनों ही फ़ोन का हमने ड्रॉप टेस्ट किया है, दोनों ही फ़ोन के डिस्प्ले आपके ब्रेक हो चुके हैं, तो दोनों ही फ़ोन समहाउ ड्यूरेबिलिटी टेस्ट में फेल हैं, लेकिन ये चीज़ आप ओवरकम कर सकते हैं कुछ अच्छे Skins, केसेस या टेम्पर ग्लासेस लगा के। अगर आप इन हैंड फ़ोन को ऐसे होल्ड करते हैं तो नो डाउट गैलेक्सी A50 बहुत ही स्लीक डिवाइस है। अगर आप यहाँ साइड में देखें तो आपको अंदाज़ा लग जाएगा थिननेस इस फ़ोन की बहुत कम है, क्योंकि इसमें एमोलेड डिस्प्ले है जो काफ़ी स्लिम होते हैं कंपेयर टू आपके एलसीडी के, तो इसीलिए आप देख सकते हैं ये फ़ोन बहुत ही लाइट वेट है, ये थोड़ा सा हैवी फीलिंग देता है। कैमरा देखिए प्रॉपरली अंदर फ्लश किया गया है, यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा अगली बाहर है, तो जैसे आपका प्रेफरेंस हो ग्लास चाहते हैं तो ये लीजिए, आइदर वे आप केस तो लगाएंगे ही। अब डिस्प्ले की बात करते हैं, किस फ़ोन का डिस्प्ले आपको ज़्यादा बेटर मिलेगा। डायमेंशन वाइज दोनों ही ऑलमोस्ट बराबर हैं, ये 6.4 इंचेस है, ये 6.3 इंचेस है। Technology wise AMOLED versus IPS LCD, तो हम सभी जानते हैं एमोलेड डिस्प्ले लुक्स वाइज ज़्यादा ब्यूटीफुल होते हैं। कुछ और फोटोज़ हैं, आप साइड पर से अंदाज़ा लगा सकते हैं, देख सकते हैं कैसा डिफरेंस दोनों में है। डार्क ब्लैक यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ब्लैक हो जाता है, वहाँ पे ऐसा नहीं हो पाता है।
जो भी कलर आप देखेंगे आपको एमोलेड में डेफिनेटली ज़्यादा सुपीरियर लगेंगे। रिजोल्यूशन सेम है, ऐसा कुछ नहीं है, दोनों ही आपके फुल एच डी सेटिंग्स में चलते हैं। सबसे मेन चीज़ जो आप जानना चाहते होंगे किस फ़ोन का परफॉर्मेंस ज़्यादा बेटर है, चलिए पहले क्विक स्पीड टेस्ट करते हैं।
एप्लीकेशन लॉन्च टेस्ट परफॉर्म करते हैं ये जानने के लिए कि कौन से डिवाइस का प्रोसेसर अच्छा है। वैसे मैं डिफरेंट तरह के टेस्ट दिखाता हूँ, लेकिन फिलहाल लेंथ वीडियो की बहुत ज़्यादा ना हो जाए तो मैं कुछ फिक्स टेस्ट आज दिखा रहा हूँ। तो हम छः तरह के डिफरेंट गेम लॉन्च करते हैं, स्मॉलर से मीडियम से हैवी गेम तक के, लास्ट में पबजी तक का। तो आ, मैं पहले बता दूं ये गेम टू गेम भी वेरी कर सकता है, कुछ गेम प्रोसेसर के हिसाब से भी ऑप्टिमाइज़ होते हैं। तो हम एक जनरल आइडिया लेते हैं कि अगर बहुत ही मेजर डिफरेंस है तो आपको, आप उसको मान के चलिए। अगर कुछ सेकंड का फ़र्क है, एक सेकंड दो सेकंड से तीन चार सेकंड तक का, तो वो हम नेग्लिजिबल मानते हैं, ऑलमोस्ट बराबर मानते हैं। तो जैसे अभी तक आपने देखा कि डिफरेंस बहुत ह्यूज नहीं है। अगर गैलेक्सी A50 पहले लॉन्च हो रही है एप्लीकेशन तो Note 7 Pro भी या तो उसके पीछे है या तो एक सेकंड पहले या लॉन्च हो रहा है। अभी तक तो स्मॉलर गेम में ऐसा चल रहा है। तो ये आपके स्मॉलर जो सी पी होते हैं उस पर है स्मॉलर गेम्स। अगर आप हैवी गेम खेलते हैं तो हम आगे देखते हैं। तो स्मॉलर तक तो ठीक था, थोड़ा हैवी गेम लेते हैं। डेड ट्रिगर 2 थोड़ा सा हैवी गेम होता है, ऑलमोस्ट 500 से 600 एम बी का ये स्पेस लेता है। तो डिफरेंस यहाँ पे देखते हैं ऑलमोस्ट बराबर है, कुछ मिली सेकेंड्स का आप डिफरेंस मान सकते हैं, तो वो भी हम टाई अप मानते हैं। अभी तक तो एकदम बराबर चल रहा है, कहीं A50 थोड़ा फास्टर, कहीं Note 7 Pro। Asphalt 9 में देखते हैं यहाँ पे कितना डिफरेंस है। और ये भी है, मैंने देखा है कि अगर आप एक बार बंद करके दोबारा लॉन्च कीजिए थोड़ा सा फ़र्क पड़ता है, I don't know क्या, लेकिन ऐसा मैंने देखा है, कभी इसमें फास्टर कभी इसमें फास्टर। तो जो मुझे फर्स्ट टाइम में मिला मैंने दिखा दिया आपको। तो A50 ज़रा सा फास्टर है, तो आप Note 7 Pro के बराबर मान चल सकते हैं। लास्टली पबजी अगर आप खेलते हैं तो ये भी मैं बता दूं दोनों में जी पी यू डिफरेंट है। Note 7 Pro में आपका एड्रीनो है, उसमें आपका माली जी पी यू है, तो एड्रीनो थोड़ा सा बेटर माना जाता है माली से, तो ये भी आपका ग्राफिक्स में थोड़ा सा फ़र्क पड़ेगा, लेकिन फिर भी A50 में आपको अच्छा सपोर्ट मिलता है पबजी के लिए। तो अगर आप गेमिंग टेस्ट में इंटरेस्टेड है, 90 मिनट गेमिंग टेस्ट जो हम करते हैं सभी डिवाइसेस की, A50 का आप देखना चाहते हैं डेफिनेटली आप ये बताइएगा कमेंट में। हम गेमिंग टेस्ट, हीटिंग टेस्ट, साथ ही बैटरी ड्रेन टेस्ट भी करते हैं। तो Note 7 Pro यहाँ पे थोड़ा सा फास्टर दिख रहा है, पबजी में काफ़ी डिफरेंस है। तो अगर आप पबजी बहुत ज़्यादा खेलते हैं तो Note 7, Note 7 Pro में आप देखिए डिफरेंस दिख रहा है, लेकिन डिस्प्ले भी मैटर करता है। एमोलेड डिस्प्ले में अगर आप गेम खेलेंगे डेफिनेटली आईज़ को नुकसान भी कम करेगा और ग्राफिक्स बहुत ब्यूटीफुल भी दिखेंगे। दोनों में नॉच सिमिलर ही है। तो A50 काफ़ी पीछे, लगभग 8 से 9 सेकंड का फ़र्क पड़ा है। एनीवेज लास्ट में एक और टेस्ट करते हैं, हम सी पी यू की परफॉर्मेंस देखते हैं कितना है। तो आप कोई भी तरह का टेस्ट ले सकते हैं, मैं एक वीडियो कन्वर्जन टेस्ट दिखाता हूँ आपको। 2 मिनट का सेवन ट्वेंटी पी क्लिप है, एच डी क्लिप, उसको हम फुल एच डी में कन्वर्ट करते हैं, देखते हैं कौन सा फ़ोन पहले कन्वर्ट करता है। तो हमने पास्ट में ये देखा है कि एक्सिनॉस के और किरिन के प्रोसेसर होते हैं वो काफ़ी अच्छे परफॉर्म करते हैं कंपेयर टू स्नैपड्रैगन के। अब बहुत से पुराने टेस्ट के अंदाज़ा लगा सकते हैं, ऑलमोस्ट हमेशा वो विन होते हैं। तो यहाँ पे ten nanometer nine six one zero और स्नैपड्रैगन 675 11 नैनोमीटर, थोड़ा सा फ़र्क तो होना चाहिए। तो कितना डिफरेंस है? तो अगर डिफरेंस यहाँ पे अगर आपको 4-5 सेकंड का मिल रहा है, 10 सेकंड तभी मान सकते हैं, तो भी आप इक्वल मानिए। अगर 1 मिनट तक का है तो डेफिनेटली अंतर बहुत मायने रखता है, लेकिन 10 सेकंड तक का, 12 सेकंड तक का, 15 सेकंड तक का मैं उसको नॉर्मल मानता हूँ, उतना रियल लाइफ में नोटिस नहीं होता है एक्चुअली। तो A50 थोड़ा सा फास्टर दिख रहा है, देखिए एक मिनट छत्तीस सेकंड लगा है कन्वर्ट करने में इसको। और Note 7 Pro को मुझे लग रहा है 8-10 सेकंड के आसपास अंतर होना चाहिए। एक मिनट अड़तालीस सेकंड, तो लगभग 11 से 12 सेकंड के बीच का फ़र्क पड़ रहा है।
तो जैसे कि गाइस आपने देखा दोनों ही डिवाइसेस की परफॉर्मेंस अच्छी है, दोनों ही डिवाइसेस मैं रेगुलरली यूज़ करता हूँ, मुझे ऐसा कोई नोटिस नहीं होता है। Note 7 Pro का हमने 90 मिनट गेमिंग टेस्ट किया है, A50 का मैंने नहीं किया है, लेकिन जहाँ तक मैंने देखा है डिवाइस लैग नहीं होती है, चाहे आप पबजी गेम खेलें या कोई भी गेम खेलें, दोनों डिवाइसेस परफेक्टली काम करती हैं। एक इंपॉर्टेंट चीज़ परफॉर्मेंस के लिए कि मैं आपको बता दूं, यहाँ पे आपको रियर माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है, यहाँ पे आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है क्योंकि ये एमोलेड है। वेल अगर स्पीड टेस्ट में कहा जाए तो रियर आपका जो है डेफिनेटली ज़्यादा फास्टर होता है। जैसे आपने यहाँ पे देखा इस फ़ोन के केस में ऐसा है कि इन डिस्प्ले जो आपको फिंगरप्रिंट सेंसर है उतना फास्ट नहीं है। जैसे आपने देखा ये क्विकली अनलॉक हो जाता है, टैप करते ही अनलॉक हो जाता है। यहाँ पे अगर मुझे टैप करना है तो मैं प्रेस करता हूँ तो थोड़ा सा डिले लगता है, हल्का सा, कंपेयर टू अगर हम Note 7 Pro के देखें, देखिए थोड़ा सा यहाँ पे डिले है। अब ये भी देखना बहुत ज़रूरी है कि इस फ़ोन का कैमरा कैसे परफॉर्म करता है।
दोनों ही फ़ोन के बीच में हम कैमरा कंपैरिजन करते हैं और आइडिया लगाते हैं कौन सा फ़ोन बेटर है। तो Galaxy A50 थोड़ा सा आपका सैचुरेटेड लुक में ज़्यादा फोटोज़ ले रही है सोशल मीडिया के लिए, ठीक है। Note 7 Pro आपका नेचुरल लुक में, ये मैंने फील किया है और आप भी फील कर सकते हैं। समर में इतने ज़्यादा ब्राइट आपको लीव्स नहीं मिलते हैं। और अगर यहाँ पे आप कंप्लीटली देखिए स्काई और वो सब डिटेल्स देखने की कोशिश कीजिए तो डायनेमिक रेंज आपको Note 7 Pro में स्टिल फोटोज़ में बेटर है। आप थोड़ा सा क्लाउडीनेस देख सकते हैं, इवन तो क्लाउडी वेदर था नहीं, लेकिन थोड़े से क्लाउड हैं जो विजिबल यहाँ प्रॉपरली हैं, A50 में नहीं है। और Note 7 Pro आपको ज़्यादा बेटर जूम कर सकता है क्योंकि सेंसर थोड़ा सा एडवांस है और डिटेल्स प्रिजर्व है। A50 भी समहाउ फोर एक्स तक ठीक है, लेकिन A50 में एडवांटेज क्या है, आपको अब अल्ट्रा वाइड कैमरा मिलता है जो आप काफ़ी वाइड एंगल तक फ़ोटो ले सकते हैं, जो समटाइम्स बहुत ही इंप्रेसिव होती है। ऑलराइट गाइस, तो इंडोर चलते हैं। यहाँ पे मैं आपको कुछ पोर्ट्रेट और लिमिटेशन भी दिखाता हूँ। तो फिलहाल इंडोर में देखिए ऑलमोस्ट दोनों फ़ोन सिमिलर सिमिलर हैं, कोई ज़्यादा डिफरेंस मैं नोटिस नहीं कर पा रहा हूँ। लेकिन अगर हम पोर्ट्रेट लेते हैं सेम शॉट का, तो Note 7 Pro में एक लिमिटेशन क्या है, आपको मिनिमम डिस्टेंस मेंटेन करनी पड़ती है। अगर आप वहाँ तक नहीं जाएंगे तो आपका पोर्ट्रेट उतना अच्छा नहीं आता, जबकि Galaxy A50 में ऐसा नहीं है, आप बहुत ही क्लोजअप ले सकते हैं। तो एक डिफरेंट सिचुएशन लेते हैं। मनी प्लांट लगा है स्पॉट में, तो पहले तो आप फोटो देखिए कैसी आती है, फिर हम पोर्ट्रेट लेने की कोशिश करते हैं, ये देखते हैं क्या फ़ोन आपका जो मनी प्लांट एग्जैक्टली है उसको कैचअप कर पाता नहीं कर पाता है, मतलब पीछे के सीन से मिक्सअप ना हो पा रहा हो। यहाँ पे आपने देखा Note 7 Pro ओके है, हल्का सा ब्लर है क्योंकि बहुत क्लोजअप ऑब्जेक्ट है। A50 में देखिए वो आपकी कुछ पत्तियाँ बैकग्राउंड से मिक्सअप हो गई हैं। ये इश्यूज़ आती हैं, थोड़ा सा मिड रेंज फ़ोन में ये प्रॉब्लम रहती है। बाकी अगर आप यूजुअल पोर्ट्रेट लेते हैं तो A50 में प्रेफर इसलिए करूँगा क्योंकि उसमें आपको बैकग्राउंड ब्लर चेंज करने का ऑप्शन मिलता है, आप ज़ीरो टू सेवन चेंज कर सकते हैं फोटोग्राफ लेने के बाद भी। ये एडवांटेज है आपका गैलेक्सी A50 में और उसका पोर्ट्रेट एक्सेलेंट भी है, तो पोर्ट्रेट मैं डेफिनेटली A50 को प्रेफर करूँगा। कुछ सेल्फी साइड भी फोटोज़ देखते हैं किस फ़ोन का सेल्फी बेटर आता है। तो इवन तो मैंने ब्यूटी मोड ऑफ कर रखा है, दोनों फ़ोन में हल्का सा ब्यूटिफिकेशन है, लेकिन Note 7 Pro में थोड़ा ज़्यादा दिख रहा है। अगर आप सेल्फी पोर्ट्रेट लेते हैं तो यहाँ पे हम देखते हैं हेयर स्मूथिंग किस फ़ोन में कितनी अच्छी की जा रही है। तो पास में हमने देखा है सभी कंपनीज काफ़ी क्लेम करती हैं, चलिए वेरीफाई करते हैं। यहाँ पे आपने देखा कि Note 7 Pro में हेयर स्मूथिंग नहीं की गई, जबकि Galaxy A50 में की गई है। सरप्राइजिंग, हमने पहले नहीं देखा था ये। ओके, तो अगेन एक और शॉट लेते हैं, तो फ़ोन आपके सामने है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे भी हम फिर से चेक करते हैं पत्तियाँ जो बैकग्राउंड की हैं और कुछ स्मूथिंग अगेन किस लेवल तक की की जा रही है। तो देखिए दोनों फ़ोन ऑलमोस्ट सेम तरह का ब्यूटी लेवल प्रोड्यूस कर रहे हैं। और हेयर स्मूथिंग अगेन यहाँ पे A50 में थोड़ी सी दिख रही है, Note 7 Pro में थोड़ी सी कम है। तो ये देखिए लो लाइट जो आप देखना चाह रहे होंगे, Note 7 Pro में आपको डेडिकेटेड नाइट मोड मिलता है, चार से पाँच सेकंड लगता है, फोटोज़ काफ़ी एक्सेलेंट आती हैं। A50 में क्विक है, इंस्टेंटली आप सेकंड्स में फ़ोटो ले सकते हैं, तो ये भी फैक्टर आप देखिएगा। लेकिन Note 7 Pro में देखिए बैकग्राउंड डिटेल बहुत अच्छा प्रिजर्व है, तो अगर आप सम हाउ नाइट मोड के थ्रू फोटो लेना चाहते हैं तो Note 7 Pro again excellent choice है। A50 ठीक है, क्विक फोटोज़ में बहुत ही अच्छी लो लाइट ले रहा है, लेकिन आपको थोड़ा समय है तो Note 7 Pro आपके लिए बहुत ही अच्छी super sharp low light photos निकाल सकता है। तो अब कुछ वीडियोस की बारी बात कर लें तो A50 में आप मैक्सिमम फुल एच डी वीडियो बना सकते हैं रियर से थर्टी फ्रेम पर सेकंड में। Note 7 Pro में ten eighty P thirty frame per second, sixty frame per second और फोर के थर्टी फ्रेम पर सेकंड बना सकते हैं। फुल एच डी वीडियो बनाते हैं थर्टी फ्रेम पर सेकंड पे तो वीडियो आपके स्टेबलाइज रहेंगे। I don't know guys ये रेडीनेस कहाँ से आ गई, ये वीडियो बनाते वक्त नहीं थी, लेकिन अगर आप फोर के वीडियोज़ बनाते हैं तो वहाँ पे आपको ई I S यानी कि वीडियो आपकी स्टेबलाइज नहीं होंगे। अगर आप सेल्फी साइड बात करें तो यहाँ पे एक चीज़ मैंने नोटिस की है, मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। जैसे आपने नोटिस किया होगा कि जैसे मैं थोड़ा दूर से पास आता हूँ और फ़ोन जैसे थोड़ा सा फोकस करने की कोशिश करता है तो Note 7 Pro में काफ़ी ज़्यादा आप देखिए डायनेमिक रेंज चेंज हो रहा है। सडनली आपकी स्क्रीन ब्राइट हो जाती है, बैकग्राउंड इन्वायरमेंट आपका बहुत ओवर ओवर शार्प हो जाता है। ये आपके गैलेक्सी में नहीं मिली है, तो ये अगर आप सेल्फी वीडियोस बनाना चाहते हैं डेफिनेटली गैलेक्सी आपका प्रेफर करिएगा। देखिए एकदम कांस्टेंट फोकस है, कोई ऐसी इश्यूज़ नहीं दिख रही, लाइट टेंशन नहीं दिख रहा है।
वर्जन वाइज दोनों ही आपके लेटेस्ट एंड्रॉयड 9 एंड्रॉयड पाई पे बेस हैं, जैसे कि आप सामने देख सकते हैं। लेकिन मैं आपको क्विकली एक चीज़ बता दूं यहाँ पे, जैसे आप देख सकते हैं सैमसंग में इस साल वन यू आई का आ चुका है नया लुक, तो आप देख सकते हैं ये काफ़ी ऑप्टिमाइज़ है आपके डार्क मोड के हिसाब से, वन हैंड यूजेस के हिसाब से बनाया गया है। सभी चीज़ें आप यहाँ पे सिंगल हैंड ऑपरेट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको थोड़ा सा स्ट्रेच करना पड़ेगा। दोनों ही डिवाइस काफ़ी समय लेती हैं एंड्रॉयड का वर्जन प्रोवाइड कराने में, समय के साथ ये थोड़े से लैग करने लगते हैं। दोनों ही फ़ोन में आपको चार हज़ार मिली एम्स की बैटरी मिलती है। दोनों ही फ़ोन आपके U S B type C support करते हैं। Note 7 Pro में बॉक्स के साथ आपको 10 वाट का चार्जर मिलता है, इसमें 18 वाट तक का सपोर्ट है, आपको चार्जर अलग से लेना पड़ सकता है।
ये आपका ए फिफ्टी पंद्रह वाट के चार्जर सपोर्ट करता है जो आपको बॉक्स में साथ में मिलता है। तो हमने इन दोनों फ़ोन के बीच में और इनफैक्ट और भी बहुत सारे फ़ोन के बीच में डिटेल चार्जिंग टेस्ट किया है, तो वो देख के आप अंदाज़ा लगा सकते हैं आपका फ़ोन कितनी देर में चार्ज होगा। बैकअप की बात करें तो दोनों ही फ़ोन मुझे ईजिली एक से दो दिन आराम से दे देते हैं। मतलब मीडियम यूज़ करता हूँ तो दो दिन, अगर हैवी यूज़ करता हूँ जैसे स्पीड टेस्ट या कुछ फिल्मिंग की वीडियोज़ की तो वन डे ईजिली मुझे दोनों ही फ़ोन में मिल जाता है। लेकिन जहाँ तक मैंने फील किया है ए फिफ्टी मुझे ज़्यादा बेटर बैटरी बैकअप इसलिए देता है क्योंकि इसमें एमोलेड डिस्प्ले है, तो थोड़ा डार्क मोड यूज़ करके सिस्टम वाइड और एप्लीकेशन के हिसाब से यूट्यूब में जो भी मैं करता हूँ तो मुझे थोड़ा ज़्यादा बेटर बैटरी बैकअप मिलता है गैलेक्सी ए फिफ्टी में। तो इस फ़ोन में आपको डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट मिलता है गैलेक्सी ए फिफ्टी में, लेकिन वो चीज़ सिर्फ वर्क करेगी आपके विथ हेडफोन, यानी कि अगर आप हेडफोन जैक यूज़ करते हैं या आप ब्लूटूथ से कनेक्ट करते हैं तो आप डॉल्बी एटमॉस की सेटिंग यूज़ कर सकते हैं। विथ स्पीकर दोनों फ़ोन आपके नॉर्मल है, बहुत ज़्यादा लाउड दोनों फ़ोन नहीं है। क्योंकि गैलेक्सी ए फिफ्टी में आपको एमोलेड डिस्प्ले मिलता है तो आपको सैमसंग का ऑलवेज ऑन डिस्प्ले फीचर मिलता है। लेटेस्ट टेक्नोलॉजी की बात करें तो इसमें आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है, थोड़ा सा स्लो है। दोनों ही फ़ोन का हमने स्प्लैश टेस्ट किया है, दोनों ही फ़ोन स्प्लैश टेस्ट में पास हो चुके हैं। लेकिन गैलेक्सी ए फिफ्टी में आपको आई पी सिक्सटी एट मिलता है आउट ऑफ द बॉक्स, यानी कि ये फ़ोन आपका एक तरीके से वाटरप्रूफ है। तो सभी इंपॉर्टेंट कैटेगरीज पे हमने डिस्कशन कर लिया है। एट द लास्ट कौन सी डिवाइस ओवरऑल विनर है, तो ये ऑलवेज रिकमेंडेड होता है कि आप अपनी नीड और बजट पहले देखिए, फिर डिसाइड करिए कौन सी डिवाइस आपके लिए परफेक्ट है। अगर आप पंद्रह हज़ार के अंदर ही डिवाइस लेना चाहते हैं तो Note 7 Pro डेफिनेटली आपके लिए वैल्यू फॉर मनी है। इसके अंदर में आपको सब कुछ मिल सकता है, कम कम बजट में आपको अच्छा प्रोसेसर, अच्छा कैमरा सब कुछ मिल जा रहा है, डिवाइस ब्यूटीफुल भी है, तो आप इसको ले सकते हैं। अगर आप बजट बढ़ा सकते हैं तो आप अगर छः हज़ार रुपये एक्स्ट्रा डालेंगे तो आपको काफ़ी एक्स्ट्रा चीज़ें मिलेंगी, जैसे कि AMOLED display, in display fingerprint sensor, I P sixty eight और फास्टर चार्जर आपको बॉक्स में मिल रहा है। ये कुछ पैकेज आपको एक्स्ट्रा मिल रहे हैं। साथ ही आपको कैमरे में एक अल्ट्रा वाइड कैमरे का फीचर भी दिया जा रहा है विद डॉल्बी एटमॉस। तो अगर आपको फीचरफुल डिवाइस चाहिए जिसमें आपको ज़्यादा से ज़्यादा फीचर मिले तो वो आपकी गैलेक्सी ए फिफ्टी है। कम बजट में आपको ज़्यादा फीचर्स चाहिए तो वो आपकी Redmi Note 7 Pro है। तो एनीवे गाइस, ये था आज का Note 7 Pro versus Galaxy A50। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो बहुत बहुत शुक्रिया गाइस आज के इस टेस्ट को देखने का। मेरा नाम सौरभ है, नमस्ते and have a great day.